Hey guys, welcome to SUCCESS DILIP। मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में ऑनलाइन फॉर्म फिल करके आपको हम बताने जा रहे हैं UPSC civil service examination 2021 का ऑनलाइन फॉर्म कैसे आपको फिल करनी है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस हम इस वीडियो में बात करेंगे। गाइस इसका ऑनलाइन फॉर्म फिल करने से पहले मैं आपको रिकमेंडेड करता हूं, सबसे पहले इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जरूर देख लें, जो कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यानी ग्रेजुएट एंड ऑल इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसकी फॉर्म गाइस ओपन हो चुकी है 4 मार्च 2021 यानी कि टुडे, और इसकी लास्ट डेट 24 मार्च 2021 तक रखी गई है। तो आराम से और बिल्कुल बिना मिस्टेक पूर्वक फॉर्म फिल करना है आपको। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस ये ऑफिशियल वेबसाइट है यूपीएससी का, जो कि आपको लिंक मिल जाएगी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में। अप्लाई ऑनलाइन करके उस लिंक को ओपन कीजिएगा तो बिल्कुल इसी तरह का इंटरफेस आपको नजर आएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे क्लिक here to part one जो कि रजिस्ट्रेशन के लिए है, इसे आपको क्लिक करना है। Then यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस आपको रीड करने के लिए बोला जाएगा, आप चाहे तो इसे रीड भी कर सकते हैं। नीचे आने के बाद आपको डिक्लेरेशन पे यस करने करके बाद आपको आगे बढ़ जाना है। तो यहाँ पे आपको basic and personal details fill करनी होगी। सबसे पहले अपना नाम यहाँ पे फिल कीजिएगा गाइस, जो भी है टेंथ के मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही आपको फिल करनी है। उसके बाद यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, आप मेल फीमेल हैं आप सेलेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे डीओबी सेलेक्ट करना है, जो कि सबसे पहले आपको डे का ऑप्शन मिलेगा। Then यहाँ पे अपना मंथ सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे अपना ईयर सेलेक्ट कीजिएगा, जो कि सारे आपको आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे अपना फादर्स नेम फिल कीजिएगा। Then यहाँ पे अपना मदर्स नेम फिल करना है। नेशनलिटी चूज कीजिएगा आप, जो कि ऑलरेडी यहाँ पे सेलेक्टेड मिलेगी आप। नेक्स्ट यहाँ पे मैरिटियल स्टेट आपको चूज करनी है, मैरिड, अनमेरिड, विडो हैं, डिवोर्स हैं, आप जो भी हैं आप यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो आपको येस करना है अथवा नो रहने देना है। कम्युनिटी अपनी सेलेक्ट करनी है, आप कौन से कम्युनिटी से बिलोंग करते हो, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, जो भी आप यहाँ पर अच्छे से देखकर फिल कर लीजिएगा। उसके बाद अगर आप एसटी, ओबीसी हैं तो आपको सर्टिफिकेट नंबर आपको यहाँ पे फिल करनी होगी, अथवा सामुदायिक प्रमाण पत्र जारी वाला पदाधि-, जो पदाधिकारी है उसकी अधिकारी का नाम भी आपको यहाँ पर देना होगा। सामुदायिक प्रमाण पत्र की जो तारीख है ये डेट भी आपको यहाँ पर अंकित करनी होगी। अगर यहाँ पे आप जनरल सेलेक्ट कर देते हैं तो ये सारे ऑप्शन आपके लिए क्लोज कर दिए जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे आपको माइनॉरिटी कम्युनिटी आप हैं तो यस करना है अथवा नो करना है। अगर यस करते हैं तो कम्युनिटी आपको सेलेक्ट करनी होगी, जैसे मुस्लिम, हिंदू, आपके सिख वगैरह आप नहीं करते हैं तो ये आपको नहीं मिलेगी। और शुल्क जो है, जो एप्लीकेशन फ़ी है, अगर आप जनरल ईडब्ल्यूएस हैं तो आपको माफ़ नहीं किया जाएगा। Then बताया जा रहा है सेलेक्टेड your educational, अपनी शैक्षणिक योग्यता का चयन आपको करना है, आप चयन कर लें, ऑलरेडी पास the degree या फिर रिक्वायरमेंट एग्जामिनेशन। अगर आप अपेयर हैं यानी कि आप अभी पढ़ाई कर रहे हैं, अपेयरिंग में है, ग्रेजुएशन में, तो आपको सेकंड ऑप्शन क्लिक करना है। डिग्री आपकी प्राप्त हो चुकी है तो फर्स्ट ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। Then यहाँ पे स्ट्रीम चूज करनी है, कौन से स्ट्रीम है, या कोई भी सभी स्ट्रीम अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज आपकी डिग्री होनी चाहिए, चाहे वो किसी भी स्ट्रीम से हो, तो आप अपने स्ट्रीम से यहाँ पे चूज कर लीजिएगा।
नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा, क्या आप किस परीक्षा के लिए सम्मिलित होना चाहते हैं, तो ऑप्शन देख ले सकते हैं, केवल सिविल सर्विस, तो गुड है, आप सिविल सर्विस के लिए सम्मिलित जो है होना चाहते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे एड्रेस डिटेल्स फिल करनी होगी, अपना पर्सनल एड्रेस जो भी है, विलेज आपका विलेज पोस्ट वगैरह हो गया, वो सब आपको फिल कर देना है। एड्रेस तीन लाइन आपको मिलता है फिल करने के लिए। उसके बाद यहाँ पे अपनी स्टेट सेलेक्ट कीजिएगा, जैसे कि मैं झारखंड से हूँ तो यहाँ पे झारखंड में सेलेक्ट कर लेता हूँ। Then यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना है, आप कौन से डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो, जो भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं अपने स्टेट वाइज फिल कीजिएगा। अपना एरिया का पिन कोड लिखना है, फ़ोन नंबर या फिर एरिया कोड दे सकते हैं, अदरवाइज अपना मोबाइल नंबर और यहाँ पे अपना ईमेल आईडी ज़रूर फिल करें। मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल करना है, ईमेल आईडी और दोबारा कंफर्म करना है ईमेल आईडी। जो भी ईमेल आईडी फिल करना है टोटली वर्किंग यानी कि एक्टिव होना चाहिए और आपकी मोबाइल नंबर भी वर्किंग होना चाहिए। अल्टरनेटिव आपका कोई भी ईमेल आईडी है तो आप उसे भी यहाँ पर दे सकते हैं। Then आपको दोबारा रीचेक कर लेना है जो भी डेटा फिल किए क्या वो सही है टोटली, अगर सही लगे नीचे आने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अगर आप उम्र में छूट लेना चाहते हैं तो यहाँ पे यस करके सेलेक्ट कर लेंगे, और नहीं लेना चाहते हैं नो करेंगे और यहाँ पे आगे बढ़ जाएंगे आप। Then यहाँ पे आपको फ़ोटो पहचान पत्र यानी कि कोई भी आइडेंटिफिकेशन आपको कार्ड अपलोड करनी होगी, यानी कि आपको देना होगा, जैसे कि driving licence, PAN card, passport या फिर आधार कार्ड। सबसे ईजी होता है हमारा, तो आधार कार्ड दें। नेक्स्ट यहाँ पे आधार कार्ड का नंबर आपको देना है, दोबारा आपको एंटर करनी है आधार कार्ड का नंबर। उसके बाद यहाँ पे बताया जा रहा है स्तर पर अपना प्रतिशत इंगित करें कृपया, यानी कि आपकी जो परसेंटेज है ग्रेजुएशन की वो यहाँ पर आपको एंटर करनी होगी, जो भी परसेंटेज है टोटली फिल कर दीजिएगा। उसके बाद सिविल सेवा में किए गए प्रयासों की संख्या, आपने अदर पहले अटेम्प्ट लिए हैं तो आपको अटेम्प्ट यहाँ पर देना है। ध्यान रहे गाइस, आपने प्री जो सिर्फ फॉर्म कर फिल कर लिया है या फिर आपने प्रीलिम्स दे दिया है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप अटेम्प्ट ले चुके हैं। आप प्रीलिम्स क्वालिफाई करके अगर आप मेंस में अटेम्प्ट लिए हैं तो ही आप अटेम्प्ट गिने जाते हैं, नहीं तो अटेम्प्ट नहीं गिने जाते हैं। तो आपने अटेम्प्ट उस तरह दिए हैं तो आपको यहाँ पे फिल करना है अथवा यहाँ पे ज़ीरो अंकित कर देनी है। ध्यान रहे आपने कोई भी अटेम्प्ट नहीं दिया है तो यहाँ पर ज़ीरो अंकित करनी है आपको। सीधी सी बात, नीचे आना है। उसके बाद बताया जा रहा है सीएसएम जो परीक्षा का केंद्र है आप यहाँ पर देना है, सीएसएम परीक्षा का केंद्र जहाँ लेना चाहते हैं, क्योंकि मैं झारखंड से हूँ तो कोशिश करूँगा मेरे नज़दीक मिल जाए। पटना, रामपुर, रांची हो गया, ये मेरे नज़दीक है होपफुली, तो आप जो भी स्टेट से हैं उसके नज़दीक में जो आप दे सकते हैं। नेक्स्ट पेपर वन से पेपर फाइव की परीक्षा के लिए भाषा का माध्यम आप क्या लेना चाहते हैं, तो गाइस मुझे यहाँ पर यहाँ पर हिंदी रखूँगा, आप किसी भी लैंग्वेज का उपयोग कर सकते हैं, कई सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। छठे और सातवें पेपर के लिए वैकल्पिक विषय आपका क्या रहेगा, तो ये ऑप्शनल सब्जेक्ट है, तो देखकर अच्छे से चयन करें, क्योंकि ऑप्शनल सब्जेक्ट एक बार आपको पूरी यहाँ पर इतिहास जाननी चाहिए गाइस, जो भी सब्जेक्ट आप चूज करते हो। तो होपफुली आपको पता होगा सिलेबस के बारे में आईएएस की। तो जैसे कि मैं हिस्ट्री कोई भी एक सब्जेक्ट चूज करना हो, आप अच्छे से पहले डिसाइड करें, बात करें या फिर जो टॉपर के इंटरव्यू है उसको देखें, या फिर आपको इंटरेस्टेड किस सब्जेक्ट में वो यहाँ पर ऑप्शनल सब्जेक्ट का चयन करें। नेक्स्ट बताया जा रहा है छठवें और सातवें पेपर के वैकल्पिक विषय का जो माध्यम आपका क्या रहेगा, तो हिंदी रहना चाहिए आपका, जो भी आप इंग्लिश है तो आप ये सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट, क्या आप अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम के रहने वाले हैं तो आपको यस करना है अथवा नो करना है। टोटली डिटेल्स फिल करने के बाद यहाँ पे बताया जा रहा है यदि नहीं है तो पेपर अ हेतु भाषा का चयन करें। तो पहले पेपर पहले जो अ था यानी कि जो ऊपर वाले में उसको हिंदी कर लेना या फिर इंग्लिश कर लेना आपके हिसाब से। टोटली चेक कीजिएगा, जो डेटा आपने फिल किए हैं सही लगे, नीचे आने पर यहाँ पे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट प्रीव्यू पे आप आ जाएंगे, आपने जो भी प्रीवियस डेटा फिल किए हैं टोटली शो करेगा। आपको लगे सब कुछ सही है तो आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर कैप्चा कोड आपको एंटर करनी है जो कि दिखाई दे रहा है एज इट इज़. यहाँ पे एंटर करने के बाद I agree पे क्लिक करना है। आपको कहीं लगे गलत है तो आप अपडेट करके सुधार भी कर सकते हैं। नेक्स्ट गाइस आपको रजिस्ट्रेशन आईडी मिल जाएगी, देख सकते हैं ये रहा आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, टोटली शो करेगा। आप इसे स्क्रीनशॉट के जरिए भी रख सकते हैं या फिर डायरेक्टली आप इसे प्रिंट भी कर सकते हैं, प्रिंट स्लिप का ऑप्शन आपको मिल जाएगी। देन आपका अगला प्रोसेस होगा क्लिक here for payment आपका यहाँ पे करना होगा, यानी कि पार्ट टू रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है।
तो गाइस यहाँ पे आप जैसे ही फेज टू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कीजिएगा, आपके लिए यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन आईडी बोला जाएगा फिल करने के लिए। तो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो अभी आपका आया हुआ है रजिस्ट्रेशन आईडी फिल कीजिएगा। देन यहाँ पे अपना डीओबी फिल करना है जो आपने रिसेंटली फिल किया है। उसके बाद यहाँ पे captcha code as it is देख के यहाँ पे एंटर करने के बाद आपको सबमिट कर देना है गाइस। नेक्स्ट गाइस आपको यहाँ पे आप फोटो वगैरह अपलोड करनी होगी, देख सकते हैं फोटो अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। अपनी स्कैन किए हुए हाल में जो फोटो खिंचवाए गाइस, फोटो का साइज मैं टोटली दिखा देता हूँ, आप कुछ भी गलत मत कीजिएगा, फोटो आप अच्छे से अपलोड कीजिएगा। यहाँ पे अपना सिग्नेचर अपलोड करना है और यहाँ पे फोटो पहचान पत्र दस्तावेज यानी कि आपका जो आधार कार्ड आइडेंटिफिकेशन में जो भी कार्ड आपने चूज किया था वो कार्ड को स्कैन कॉपी आपको पीडीएफ के रूप में यहाँ पे अपलोड करनी होगी और ये सब दोनों में जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना होगा। चलिए बात करते हैं कि क्या होने वाला है। जेपीजी फॉर्मेट का साइज आप देख सकते हैं, स्कैन की गई फोटो हस्ताक्षर एवं जेपीजी में होनी चाहिए और कम से कम आपका लगभग यहाँ पर 300 केबी रखा गया है, लेस देन 20 केबी से ज़्यादा होनी चाहिए और 300 केबी के नीचे। फोटोग्राफ का साइज यहाँ पर लगभग सेम होने वाली है और सिग्नेचर करते हैं तो आपको उसकी भी सेम रहेगी। अदरवाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे साढ़े तीन सौ पिक्सल चौड़ाई, साढ़े तीन सौ पिक्सल आपकी हाइट एंड लेंथ रखी गई है, जो कि हज़ार एक्स यानी कि लगभग साढ़े तीन सौ से ज़्यादा हज़ार से नीचे होनी चाहिए। काफ़ी ज़रूरी है गाइस, ये सब डायमेंशन जरूर चेक कर लें, इसी के भी आपसे आप फॉर्म फिल कर सकते हो। फोटो में काफ़ी मिस्टेक होती है अपलोड करने में स्टूडेंट को। ये फोटो आप देख सकते हैं किस तरह से फोटो आपको अपलोड करने हैं, क्या क्या आपको अपलोड नहीं करना है, ये सब नॉन एप्लीकेबल दिया गया है। आप देख सकते हैं एक्सपेंशन सिग्नेचर इस तरह होगा और ये सब आपको फोटो और ये सब फोटो आप सिग्नेचर ये सब देते हैं इस तरह, तो आप रिजेक्ट कर दिए जाओगे। तो अच्छे से फॉर्म फिल करें, मिस्टेक ना करें गाइस, बहुत बड़ी वैकेंसीज होती है, ये सब में फॉर्म फिल करने बहुत बड़ा रिस्क होता है। अच्छे से फॉर्म फिल करें। तो चलिए सबसे पहले चूज फाइल पर हम क्लिक करते हैं और जहां पर हमने फोटो रखा उसे क्लिक करके फोटो को अपलोड कर लेते हैं। तो गाइस जब आप सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड कर लेंगे, फोटो, सिग्नेचर एंड आपके आधार कार्ड, तो यहाँ पे सब आपके नाम आपको देखेंगे, देख लीजिएगा। नाम के बीच में कोई स्पेस नहीं होना चाहिए। आप देख सकते हैं यहाँ पर स्पेस है तो अपलोड नहीं कर सकते आप, कोई भी स्पेस नहीं होनी चाहिए, नहीं तो एरर आता रहेगा। उसके बाद अपलोड करने के बाद यहाँ पे अपलोड इमेज सेक्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अपलोड किए हैं टोटली शो करेगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद नीचे आने के बाद आपको कंटिन्यू सेक्शन कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइस आपको अपना यहाँ पे आधार नंबर एंटर करना होगा, जो आपने अभी एंटर किया था उसको दोबारा एंटर करना है क्योंकि यहाँ पे मांगा जा रहा है। उसके बाद नीचे आने के बाद एग्जाम सेंटर आपको चूज करनी है। आप एग्जाम सेंटर फिर से कहाँ लेना चाहते हैं, तो होपफुली मैं जैसे कि मैं मतलब बताया झारखंड से, तो होपफुली मेरा झारखंड में रांची ही रहने वाला है, जो मेरे एरिया के नज़दीक होगा गाइस, जो कि ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। आपके एरिया में जो भी हो, आप जहाँ पे एग्जाम सेंटर चूज करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे आने के बाद यहाँ पे डिक्लेरेशन सेक्शन पे आपको क्लिक करना है, क्योंकि आपको नीचे डिक्लेरेशन पे आपको दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हैं I don't agree, यहाँ पर आई सबमिट करना, और आप सबमिट करना चाहते हैं तो इस पे घोटना पे पढ़ लिया, मैं सबमिट करना चाहता हूँ, अंतिम रूप से जमा करें, इस पे सेक्शन पे क्लिक करना। यहाँ पे फाइनल प्रिंट प्रीव्यू का भी ऑप्शन मिल रहा है, प्रीव्यू चेक कर सकते हैं। नीचे आने के बाद आपने घोषणा पढ़ लेने के बाद फाइनल सबमिट आपको कर देना है। तो फाइनली गाइस आपका फॉर्म सबमिट हो चुका है। आप देख सकते हैं आपके ईमेल आईडी पावती रसीद जो है भेज दी गई है। अपने फॉर्म का प्रिंट आप यहाँ से ले सकते हैं। प्रिंट एप्लीकेशन पे आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट गाइस आपको इसके लिए दोबारा से रजिस्ट्रेशन आपको एंटर करनी होगी। रजिस्ट्रेशन आईडी, अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे एंटर कीजिएगा। कैप्चा कोड एंटर करने के बाद सबमिट कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपका फॉर्म का प्रीव्यू शो करेगा गाइस, देख सकते हैं। प्रिंट आउट आप देख सकते हैं। नीचे आइएगा, नीचे आने के बाद आप फॉर्म का प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, जो कि प्रिंट प्रीव्यू पर आप देख सकते हैं ऑप्शन आपको मिल जाएगी। और इस तरह से गाइस आप अपने फॉर्म का प्रीव्यू ले सकते हैं फाइनली, और प्रिंट आउट करके या फिर पीडीएफ के रूप में सेव भी कर सकते हैं। तो होपफुली गाइस आज हमने सीखा कैसे यहाँ पर यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन 2021 का फॉर्म फिल करना है। वीडियो आपको होपफुली पसंद आई होगी, लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करें। इससे रिलेटेड कहीं पर भी क्वेरी हो, कुछ भी डाउट हो और आप हमें कमेंट करें, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। वीडियो पसंद आई हो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अपने दोस्तों तक जरूर करें गाइस। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।